आजकल लोग अक्सर मुझसे कई सवाल पूछते हैं अपने पौधों के पत्तों के बारे में कि किसी के पत्ते बिल्कुल बैंगनी रंग के हो गए हैं, किसी के लाल हो गए हैं, किसी के पत्ते हल्के किनारे सूख रहे हैं। तो आज मैं आपको ये बातें बताऊंगा कि इन पत्तों से आप क्या अर्थ निकालेंगे। क्या आपके पौधे में किसी तत्व की कमी है? क्या पौधा स्वस्थ है और ये केवल मौसम का बदलाव है या पौधे में कोई रोग है? इस पौधे को, ये धवल का पौधा है, देखिए एक अमरूद बचा हुआ है, कितना खूबसूरत अमरूद है ये देखिए। इसमें देखिए यहाँ से लेकर ये पत्ते लगभग लाल कह लीजिए इनको, यहाँ से ये पत्ते में थोड़ा सा लालपन है इसमें, ये देखिए, ये बाकी हरा है, लेकिन ऊपर तक देखेंगे तो फिर ये हरे पत्ते हैं और यहाँ पर ये फिर जो है ना ऊपर से लाल होने लगा। बाकी अमूमन पूरे पौधे को देखेंगे तो आपको इसमें हरापन अधिक नजर आए।
अब मैं कैसे
मानूं कि मेरे पौधे में कोई रोग है या नहीं है। चलिए कुछ और पौधों का अवलोकन करते हैं और फिर ये पता करने की कोशिश करते हैं कि क्या। ये छोटा पौधा है जो मैंने थिनिंग में दिखाया था, इसमें कहीं भी एक दो पत्ते को छोड़कर कहीं भी इस प्रकार का रंग नहीं है और ये पूर्ण रूप से स्वस्थ पौधा है। अब आइए थोड़ा बाग की सैर करते हैं और फिर इस पर चर्चा करते हैं। ये पौधा बिल्कुल हरा है, इसमें मुश्किल से कोई पाँच परसेंट जो है ऊपर से इसके पत्ते लाल हैं। ये वाली लाइन देखिए, ये दोनों पौधे देखिए आप, ये वाला भी देखिए और ये भी देखिए, ये मेरे धवल के पौधे हैं, ये लाइन पूरी धवल की है, इसमें सब पत्ते ग्रीन हैं, ऊपर से बहुत कम हैं। इन पत्तों का कारण ये है कि ठंड बहुत पड़ रही है, हालांकि मैं नमी बनाए रखता हूँ ज़मीन में, लेकिन ठंड बहुत पड़ रही है और पिछले कुछ दिनों में पाला भी पड़ा है, तो ये उसके असर के कारण रंग बदला है इन्होंने। बाकी आपको पूरा पौधा देखना है, इसमें कोई घबराने की आवश्यकता नहीं है। आप पौधों में नमी बनाए रखें और आपका पौधा ये बिल्कुल स्वस्थ है। देखिए कितना बढ़िया अमरूद लगा हुआ है इस पर, अभी भी कुछ अमरूद बचे।
ये
ललित का पौधा है, इससे हमने बरसात की भी फसल ली थी और सर्दियों की भी ली थी। ये यहाँ से अब हट जाएगा, क्योंकि मैं इसकी शाखाओं से नए पौधे बनाऊंगा और फिर इसको हटा दूंगा। देखिए कितने अच्छे अमरूद लगे हुए हैं अभी भी इस पर ऊपर की तरफ।
आप इसको भी थोड़ा ध्यान से देखें तो ऊपर से ये हरा है और नीचे से देखिए ये पत्ते जो है ना इसके लाल हो रहे हैं, बिल्कुल लाल हो रहे हैं, सभी पत्ते लाल हो रहे हैं। लेकिन इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है इस पौधे को देखने में। आप इसकी पत्ती देखिए, बिल्कुल साफ है। ये सिर्फ पाले का असर है जो सर्दी के कारण होते हैं, और जो ये पत्ते हैं इनकी उम्र हो चुकी है। ये ध्यान से देखना है आपको, इन पत्तों की उम्र हो चुकी है और ये पत्ते अब फरवरी के बाद गिरने शुरू हो जाएंगे। ये शाखा मेरी सही है या नहीं है, ये इस बात का उद्योग है कि देखिए दो नई शाखाएं निकली हैं और इन पर कलियां भी आई हैं, दोनों पत्ते हरे हैं। इसका अर्थ है कि इस पौधे में कोई भी कमी नहीं है। अब आइए हम कुछ बीमार पौधों की तरफ चलते हैं कि जिसमें निकलेगा। ये थाई पिंक का पौधा है, ये वाला पौधा, इसमें इतना हरापन नहीं है, लेकिन इसमें एक ख़ास बात आपको दिखाई देगी कि जितने भी ये, ये हैं, ये देखिए ये कमी है यहाँ पर। एक तरह से आप देखिए कि ये लाइनें यहाँ पर इसमें कमी है, ये देखिए, और इसमें अंतिम में भी ऐसे ही पत्ते हैं, ये देखिए, लेकिन इसके किनारे बिल्कुल स्वस्थ हैं। तो इस पौधे में पोषक तत्व की कमी है। ये पौधा मेरा इलाहाबादी सफ़ेदे का पौधा है, इससे हमने बहुत कम फल लिया था। ये थोड़ा कमज़ोर पौधा है इस लाइन में। इससे पहले वाला पौधा देखिए कितना बड़ा है, लेकिन इससे हम फल ले चुके हैं। और ये जो सब पौधे हैं, ये ये जो पत्तियां हैं, आप देखिए इसमें सभी के रंग ऐसे मिलेंगे आपको। ये ध्यान देने की बात है कि इसमें देखिए किनारों से भी लाल हो रहे हैं, ये ये गुलाबीपन है इसमें, लेकिन बीच में से नहीं है, यहाँ से नहीं है। तो ये किसी तत्व की कमी नहीं है, ये पत्ते पुराने हो चुके हैं और अब इसमें से नए पत्तों का सृजन होगा। और चूंकि पौधा ज़्यादा बड़ा नहीं था इसलिए ऐसा लग रहा। ये मेरा ताइवान पिंक का पौधा है। आप देखिए अमूमन ये बिल्कुल स्वस्थ पौधा है और इसमें बहुत कम, ये देखिए इसमें किनारों से है, यहाँ से नहीं है, बीच में से कोई भी बीमारी नहीं है यहाँ से, ये सिर्फ किनारों से होना हुआ है। चूँकि ये पाले का असर है, जब ठंड पड़ती है तो यहाँ से पाला के अनुसार ये जो है ना प्रॉब्लम आती है। ये अमरूद भी लगा हुआ है और देखिए ये जो मैंने बताया था ये थोड़ी सी इसकी कमी होती है इसमें। अगर इस टाइम इसको पूर्ण तत्व नहीं होंगे तो इस प्रकार से थोड़ा अमरूद फटने लगे। ये देखिए ये जो है ना, ये यहाँ पर ये जो ये वाली जो लाइन है, अगर ये सूखने लगे, अभी ये सूखी नहीं है क्योंकि इसमें नीमाटोड आया था और मैंने इसका इलाज कर दिया तो ये रुक गया, तो यहाँ से ये सूखने लगती है ये वाली। तो ये बेसिकली पोटास की कमी को दिखाती है। लेकिन अगर इसमें अंतिम यहाँ से ये बंद हो जाए और ये पत्ते छोटे रह जाएं तो आप अपने पौधे की जड़ अवश्य देखें, या तो उसमें विल्ट मिलेगा या उसमें नीमाटोड मिलेगा।
एक बात और होती है कि मेरे बाग में ऐसा कोई पौधा नहीं है कि इन दो पौधों को देखें कितने हरे भरे हैं बिल्कुल, लेकिन कोई भी पीलापन लिए हुए नहीं है। अगर आपके पत्तों में पीलापन है तो उसमें क्या होता है कि आपको नाइट्रोजन की कमी दिखाई देती है पीलापन होने में। जो पीलापन होता है अक्सर कर अगर आपके पौधे का बिल्कुल पत्ते पीले हैं, ये पूरा पत्ता पीला है और इसमें नई फुटान भी हो रही है, तो कोई घबराने की बात नहीं है, ये आपके नाइट्रोजन की और सल्फर की कमी के कारण होता है। बेसिकली अगर पूरा पत्ता पीला है तो वो सल्फर की कमी के कारण होता है। लेकिन अगर उसके किनारे भी सूख रहे हैं और आगे से ये पत्तियां भी नहीं निकल रही हैं तो समझ लीजिए आपका पौधा बीमार है। इस समय जो उत्तर भारत में सर्दी पड़ रही है, राजस्थान में भी है और इसमें आपकी हरियाणा में भी है, तो अक्सर कर पौधों के रंग बैंगनी या लाल मिलेंगे। इसका कारण केवल ठंड होती है, कई दिन तक सूरज नहीं निकलता और अगर सूरज निकलता भी है तो कम समय के लिए निकलता है और पौधों को अपनी जो भोजन बनाने की क्रिया है, जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया है, उसमें कमी आती है और इसके कारण उनके पत्ते जो है ना थोड़े थोड़े से रंग बदलने शुरू कर देते हैं। तो रंग बदलने से आपको कुछ पौधे देखिए, मैं दिखा रहा हूँ कि बिल्कुल इनका पौधा ये जो है ना गुलाबी कलर का, ये कुछ नहीं, ठंड के कारण है। जैसे ही फरवरी का अंतिम सप्ताह आएगा ये पत्ते गिरने लगेंगे, नए पत्तों का सर्जन होगा और ये पुराने पत्ते अपनी उम्र ले चुके हैं, इसलिए ये ख़त्म हो जाएंगे। किसान साथियों, आज मैंने ये समझाने की कोशिश की है कि आपके पौधों का अगर पत्तों का रंग बदल रहा है तो उसमें क्या-क्या समस्याएं आ सकती हैं या आपका पौधा स्वस्थ है, इसे पहचानने की कोशिश। एक दो पौधा या एक दो टहनी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपको पत्ते का अच्छी तरह निरीक्षण करना है, किनारे देखने हैं, आपकी यहाँ से ये लाइनें का रंग बदला हुआ है या पूरे पौधे का रंग है या सिर्फ ये किनारे पर रंग है। अगर किनारे पर रंग है ये कोई बात नहीं, ये ठंड के कारण है, लेकिन यहाँ से सूखना नहीं चाहिए। अगर यहाँ से सूख रहा है और पीला है तो इसका मतलब ये है कि आपके इसमें रोग आ गया। बाकी लाल पत्तों से घबराने की कोई आवश्यकता नहीं। इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मुझे बढ़िया चाहिए आपकी।